ओम शांति। इस नफ़रत की दुनिया में सच्चा प्रीतम हम सभी प्रीतमाओं को हमारी विस्मृत हुई यादों को फिर से स्मृति स्वरूप बनाने के लिए, हमें माया के प्रभाव से बचाने के लिए हमें ऊंचे से ऊंची पढ़ाई आकर पढ़ाते हैं और ऐसी दुनिया में ले चलते हैं जहां हम सदैव सुख और शांति में रमण करते रहेंगे और उसके लिए ही बाबा नित्य प्रति हमें ये शिक्षाएं दे रहे हैं। तो आइए रिवाइज़ करते हैं आज के 2 जुलाई 2022 के बाबा के महावाक्यों को। ऐसा कौन सा राज है जिसे न जानने के कारण हम बच्चे शांति व सुख नहीं मांगते? ड्रामा का राज। संगम युग पर आकर शिव बाबा कौन से कर्तव्य करते? वर्षा देते, दुख से छुड़ाते, वापस घर ले जाते, अपना परिचय देते, सबकी सदगति करते, विश्व का मालिक बनाते, पतितों को पावन बनाते, सहज राजयोग और ज्ञान सिखलाते, रोज़ भिन्न भिन्न प्रकार से शिक्षा देते, पुराने कखपन के बदले सब सोना देते, संगम पर आकर अपना पार्ट रिपीट करते। Aaj ki Murli के अनुसार शिव बाबा की महिमा। गाइड, जादूगर, पारसनाथ, नॉलेजफुल, पतित पावन, सच्चा प्रीतम, सुख का सागर, ऊंच ते ऊंच बाप, परमपिता परमात्मा, आत्माओं का पंडा। शिव बाबा को याद करने से क्या फायदे होते? विकर्म विनाश होंगे, अंतमति सो गति हो जाएगी, माया के प्रभाव से बच जाएंगे। क्या होने से क्या होता है? रावण के आने से हम वाम मार्ग में चले जाते हैं। शरीर को चोट फील होती है तो आत्मा को दुख होता है। आत्मा और शरीर कंबाइंड हैं तो आत्मा को फील होता है। यहाँ से बाहर जाते हैं तो अवस्था में दिन रात का अंतर पड़ जाता है। शिव बाबा का पार्ट आता है तो इस साधारण तन में आकर हमको ज्ञान सुनाते हैं। किन बातों को हम बच्चे जानते हैं? ये रावण राज्य ख़त्म होना है, आत्मा और परमात्मा का भेद, सतयुग में कोई दुख नहीं होता है। प्रीतम हम प्रीतमाओं को समझाते हैं, बाबा पतितों को पावन कैसे बनाते हैं। अब यह दुख की नगरी बदली होकर सुख की होगी। एक है पारलौकिक बाप और दूसरा है प्रजापिता ब्रह्मा।
हमें किस बात का निश्चय करना है? यह घर है, हम माता पिता के साथ घर में बैठे हैं। वर्तमान समय हम बच्चे क्या करते हैं? यात्रा पर जाते हैं, एक बाप से सुनते हैं, पढ़ाई से स्वर्ग की परी बनते हैं, वापस जाने की तैयारी करते हैं, अपने शांत स्वरूप में स्थित होते हैं, ज्ञान मानसरोवर में डुबकी लगाते हैं, बाबा को अपना पुराना कखपन देते हैं। किन बातों को बाबा अच्छी रीति समझाते हैं? सभी आपस में कैसे लड़ेंगे, रक्त की नदियां कैसे बहेंगी, सृष्टि का विनाश कैसे होगा, फिर दूध घी की नदियां बहेंगी। हम बच्चों को किन बातों को धारणा में लाना है? मुख से ज्ञान ही रिपीट करना और कराना है। एक बाप से ही सुनना है और कोई से कोई बात नहीं सुननी है। सबको बाप का परिचय मिल जाए, इसी एक चिंता में रहना है। बाप के साथ वापस जाना है, इसलिए पुराना कखपन दे बैग बैगेज ट्रांसफ़र कर देना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। आज हम अपना विष्णु चतुर्भुज का स्वरूप सामने रखते हुए शंख के अलंकार को स्मृति में रखेंगे और मुख से केवल ज्ञान ही रिपीट करेंगे और कराएंगे। और ये भी याद रहे कि शिव बाबा अपना कर्तव्य निभाने संगम पर आए हैं, हम आत्माओं को वापस ले जाने। तो अब हम आत्माओं का भी कर्तव्य है अपना सब बैग बैगेज ट्रांसफ़र कर दें। ओम शांति।